नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपनी ही यूटूब चेनल बीरू अकाइडमी पर डियर बात करेंगे बीर पातरता भी बात को लेकर के जो आज महात्रपूर सुनवाईया हुई है उसका कोट आडर जारी किया गया है पुरी तरीके से बात करेंगे बीर अड़ भीरतियों पर कही नापनी जो खत्रे के मादल है मनराने लगे है और शुप्रिंग कोट का जो आडर है जारी हुआ है बीर अड़ भीरतियों पर हलकम्प मचा हुआ है पूरी तरीके से बात करेंगे क्या मैटर है आई यह सुरुबात कर देते हैं डियर आपकी स्क्रीन पर मानिक शुप्टिंग कूट के द्वारा जो आज सुनवाई थी पिहार सिचकभरती के एकोर्डिंग वो आप देख सकते हैं त्यारा दस दो हजार तेईस को दिस्पटिशन स्वाज कॉल्ड फॉर हेरिंग टूडे यहां पर जिस्टिस एस गोपन्ना और एमेम सुन्दरेश जी की बेंच पर इस मामले को सुना गया और जो एडवोकेट थे वो आप देख सकते हैं प्रसांत भूस्टन जो एडवोकेट Consider the fact that the issue pertaining to such recruitment was considered by the bench headed by Honorable Mr. Justice Anurudhbos and certain observations have been made by the bench Registry may take note of the same place the matter before the Honorable Chief Justice of India and list the matter accordingly यहां पर आपने देखा कि पूरी तरीके से इस matter को Anurudhbos जी को ट्रांसपर कर दिया गया appropriate bench को क्योंकि आप जानते हैं लागातार बिहार की सिच्चकबर्ती के according पहले पटना हाइकोट से भी बियर्ड अभ्यातियों को चटका दिया गया था पोई राहत पहले थी फिर बिहार की सरकार में भी SLP लगाई थी हलाकि उस SLP को बिहार की सरकार ने पूरी तरीके से वापफ ले लिया था 9 October को और आज ये एक फ्रिस केस था लेकिन यहां पर 36 गड़ की सिच्चकबर्ती की बिवात की गई कई तरीके से अपनी जो बाते हैं वियर्ट की तरफ से वो इस पुष्ट करने की कोशिस की गई लेकिन पूरी तरीके से जो जस्टिस थे उन्होंने मामले को एप्रोप्रियेड बेंच अन्रोध बोस जी की बेंच पर ट्रावफ पर कर दिया है इसके पहले आप देख सकती ह यहाँ पर जब बिहार के सिचक बरती चल रही थी तो उस समें तीन जज़ों की बेंच के द्वारा भी एक आडर पास किया गया था 28 अगस 2030 को और वो और भी अनुद बोस जी नहीं दिया था यहाँ पर लिखा हुआ है चुकि बिहार की सरकार उस समें पार्टी नहीं थी इ पूरी तरीके से जज्जमेंट को कंसीडर करके भरती करने का आदेश दिया गया था वो धी सारी बाते यहाँ पर पूरी तरीके से दरसाऊई गई है और अब मामले को अनुद दबोस जी को सोंब दिया गया है आप जानते है दियर इससे पहले अनुद बोस जी को यह matter दिय गया और पिछले वीडियो में मैंने आपको बता दिया था डियर कि 16 अक्टूबर को इस केस की अगरे सुनवाई होगी मत कीजिए अगर यहाँ पर स्चुप्रिम कूट के द्वारा जो डारी नंबर डाली गई दी पांकर गौर वर्सिस स्टेट अब बिहार की तो यहाँ पर 20 स्टारी कंप्यूटर जनरेटेड डिखाने लगा है और यहाँ पर जब आप स्टेटर्स देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ देख सकती हैं सिविल केस लिष्ट बिफोर एप्रोप्रियेट बेंच अक्टूबर डेट त्यारा तस दो हजार तीस यानि कि आज की सुनव इस पर जो अंतिम नड़े है वो इसकी स्थिती बन रही थी लेकिन लगा था इन्होंने सारे जो पच्छ हैं उनको इस पर रोप से सुना था एन्सीटे ने भी अपना पच्छ मजबूती के साथ रखने का प्रयास किया था सभी राज्यों की राज्य सरकार के द्वाराय सेल पी ली थी और उसके बाद जज्जमेंट को पास किया था 11 अगस 2020 को और वियट को पूरी तरीके से आउट कर दिया था प्राथमिक लेवल की शुपरिम कोट में कि नोटिफीकेसंस पहले का है और हमने नोटिफीकेसंस में मानी सरवोच चिन्यायाले के फाइनल जज्जमेंट की बाद भी नहीं की थी इसलिए आप इनको मवफा दीजिए फिलाल इस केस की जो अब अंतिम सुनमाई है वो उस तरी अन्रोद बोस जी ह आने वाली 20 सक्टूबर को और विहार कि सिच्छकवर्ती में क्या होगा वो आज सब भली बात जानते हैं आपकी क्या राया है कमेंट बाउक्स में जरूर में सुन्स कर दीज़ेगा बीएड अब भरती पूरी तरीके से हातास है क्योंकि वो जानते हैं कि अन्रोद बोस जी वही जड़ है जुन्होंने बीएड को प्रात्मिक से बाहर किया था और अब मामला एप्रोप्रियेट बेंच से होते हुए माननी अन्रोद बोस जी की बेंच पर ही जा पहुंचा है डियर पूरे वीडियो पर आपकी क्या राया है कमेंट जरूर करिएगा फिर मिलेंगे ए तक के लिए जाही जा पहरत